दोस्तों बात करें बिग बॉस OTT 3 के नए नॉमिनेशन लिस्ट की कि आखिर इस विक के लिए कौन कौन नॉमिनेटेड हुआ है तो यहाँ पर तीन बड़े नाम निकल कर आ रहे हैं यहाँ पर तीन कंटेस्टेंट है जो की नॉमिनेटेड है बात करें यहाँ पर कौन को नॉमिनेटेड है तो यहाँ पर लॉकेस कटारिया, विसाल पांडे और सिवानी कुमारी यह तीन लोग जो है वो नॉमिनेटेड है और इन में से कोई एक या दो जो है वो इस घर से एविक्ट होने वाला है यहाँ पर बता दे आपको कि अर्मान मलिक भी नॉमिनेटेड थे पर बिग बॉस ने रनवीर सोरे को यह पावर दे दिया था कि वो एक कंटेस्टेंट को बचा सकते है नॉमिनेशन से और यहाँ पर रनवीर सोरे ने अर्मान मलिक को नॉमिनेट होने से बचा लिया है और जैसा कि बोला जाता है कि अर्मान मलिक जो है वो बिग बॉस का दामाद है तो कुछ है इसलिए बिग बॉस ने यहाँ पर एक मास्टर माइंड गेम खेला और बिना मतलब का रनवीर सोरे को यह पावर दे दिया कि वो किसी एक कंटेश्टेंट को बचा सके अब जो कि अर् अर्मान मलिक को यहाँ पर रनवीर सोरे बचाने वाले थे बिग बॉस को पहले से पता था और हुआ भी ऐसा ही अर्मान मलिक को बिग बॉस ने नॉमिनेशन से बचा लिया है फिलाल आपको क्या लगता है यह तीन जो कंटेश्टेंट है लोकेस कटारिया विसाल पांडे औ तुमारे इन तीनों में से आखिर कौन एक या फिर दो एविक्ट होने वाला इस विक बिग बॉस के घर से कमेंट करके अपने ओपिनियन जरू लिखेगा